सहायत निर्वाचन अधिकारी एवन SDM जोगिंदर नगर मनीश चौधरी ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में आम लोग सभाचुनाव 2.19 में 60 प्रतिशत से कम मतदान दर्स करने वाले मतदान केंडरों के लिए निर्वाचन आयोग ने मिशन 414 की शुरुवात की है मिशन 414 के तहट कम मतदान वाले मतदान केंडरों में मत प्रतिश्टता बढ़ाने के लिए विशेश बल दिया जा रहा है इसी मिशन के तहट 31 जोगिंदर नगर विधान सभा निर्वाचन शेतर में भी कुल ऐसे 20 मतदान केंडर चिनहित किये हैं जिनमें गत आम लोगसभा चुनाव के दौरान 7 प्रतिशत से कम मतदान दर्स हुआ था इसी विशेश अभियान के तहट जोगिंदर नगर विष निर्वाचन शेतर के 20 मतदान केंडरों में यहां मतदाता जागरूपता अभियान चलाया गया जो आज संपन्न हो गया आकामी लोगसभा चुनाव के दौरान सशक्त लोगतंत्र के लिए युवा वन नए जुड़े मतदाता अवश्य अपने मताधिकार का इस्तिमाल करें उन्होंने कहा कि इस दौरान शिक्षा एवा रोजगार के लिए क्शेतर वप्रदेश के बाहर गए सभी युवा वन न चेंद्र कर्यांबली तथा ग्राम पंचायत पूठपूर के तहत मतदान केंद्र भ्रामी आज आयोजत मतदाता जागरूपता शिविर के दौरान सेलफी पॉइंट पर अपनी फोटो खिंचवाई तथा आने वाले एक जून को आम लोगसभा चुनाव के दौरान अपने म 2023 को हुए हिमाशल प्रदेश बाल विधान सबा सत्तर में बतोर बाल विधायक जुगिंद्र नगर का प्रतिनित्व करने का उसे प्राप्त हुआ था आज मैं आपके समक्ष जुगिंद्र नगर विधान सबा क्षेत्र के यूथ आइकन के तौर पर आप सभी मतदाताओं से आवाहन करती हूं कि एक जून 2024 को होने जारे आम चुनावों में बढ़ चर कर भाग ले ताकि जुगिंद्र नगर का मत प्रतिशत मंडी लोकसभा सीट में सबसे अथिक हो साथ ही जो व्यक्ति एक एपरेल 2024 से पहले 18 वर्ष के हो चुके हैं परांतु अभी तक वोट रिज कारी के पास चाके स्वयम को वोटर अवश रिजिस्टर कराएं आकि रिटर्निंग ओफिसर डी सी मंडी श्री अपूर्देव गंजी तर्था डिस्टिक स्विप नोडल ओफिसर एडी सी मंडी श्री रोहित राठोर जी द्वारा चलाएं गेस 414 वबाईस अभ्यान के अंत जो रोजगार के चलते हैं अपने अधिकार का इस्तिमाल करें तथा में एक से पोना होगी तप तक के लिए जै हिंध्ध जैहिमाचंग जैम पंदाता